इस बार 43 वा है और इसी साल जारखन मुक्ती मूर्चा का पचास साल चार फर्वरी को होने जा रहा है जारखन मुक्ती मूर्चा का जो परंपरा रहा है गुरू जी का जो उस वक्त का आंदोलन के टाइम में कि किस तरह हम अपना सनवाद अपना बात को अपना विचार को एक साल का लेखा जोखा को अपने कारकरताओं के बीच अपने पदाधी कारियों के बीच और आम जनता के बीच कैसे हम लोग पहुंचाएंगे पाटी कैसे पहुंचाएगी और दो फरवरी में गुरुजी के संदेश को सुनने के लिए लोग दूर दूर से पहले तो आज तो गाड़ी का सुविधा है बहुत सारी सुविधा है पहले पैदल चल करके ही दो दिन तीन दिन में दुमका आदमी पहुंचते हैं खिच्री बनता था दो तीन दिन से खिच्री बन रहा सब खा रहा और क्यार करम महा होता था और इससे जार्खन मुक्ति मुर्चा जो संथाल परगना का गढ़ मना जाता है संथाल परगना में सबसे जादा जनाधार अगर किसी का है तो जार्खन मुक्ति मुर्चा है तो इसमें बहुत बड़ा ये जार्खन मुक्ति मुर्चा का दो फरवरी का अस्थापना दीवस का है गुरू जी का सौच उनका आगे का प्रोग्राम कैसे क्या करना है वही दो फरवरी को वहां दिसानिर देश मिलता था अब हम लोग नया टेक्नलोजी में जी रहे हैं सारा चीज इर्भान सो गिया है इसके बाद भी हम लोग अपना जो परंपरा है जार्खन मुक्ति मुर्चा का उसी के हिसाब से चल रहे हैं उसी के हिसाब से हम लोग चलेंगे क्योंकि जार्खनमुक्ति मूर्चा जमीनी पाटी है, माटी का पाटी है, जल, जंगल, जमीन को लिकर के हम लोग चलते हैं, घरीब को कैसे हम लोग जादा से जादा सुविधा दे सकें, आज हिंदुस्तान में पहला एसा इस्टेट है, जहां अनलिमिटेट पैंसन योजना क का किया गिया है, पहला इस्टेट है, जहां काट धारी को पचीस रुपईया सबसीडी या दस लिटर तेल में हर महिना अड़हाई सो रुपईया, आप तेल खरीदें या नहीं खरीदें, जिनके पास गाड़ी है, और काट धारी हैं, उनको धाई सो रुपईया आपके खाते में पहुंच जाएगा, अभी भी पेल के तेहद भी काम हो रहा है, अभी आपने देखा होगा, कि डेल महिना सरकार आपकी दुआर कायरकरम चला, जो हर पंचैत में ये सिविर लगाया गिया, और उसका जो भी दिक्कत थी, उसका समाधान किया गिया, और दो फर्वरी कल का जो अस्थापना दिवस है, पहले कभी देवघर में भी हुआ करता था, इस बार हम लोग को मुका मिला है, देवघर में अस्थापना दिवस मनाने का, पूरा जोस और ख्रोस से, कोविट गैडलाइन का पालन करते हुए, सान्ती पूर्ण तरीके से हम लोग कल का जो अस्थापना दिवस है, धर्खन मुक्ति मुर्चा का तेहवार है, उसको हम लोग मनाएगे. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो तुरंट चैनल को सब्सक्राइब करें, और बगल वाले बेल आइकॉन को दबाना न भूले.